नमस्कार दोस्तों मैं हूं मुकेश और आज अगले चल्ड में आपका स्वागत है और आज जो हम लोग डिस्कस करेंगे वो करेंगे एक्टिव और पैसिव इंकम के बारे में जैसे suppose किजी अगर मैं teaching करता हूँ मैं अपनी teaching skill बेच के जो वेतन earn करता हूँ जो income earn करता हूँ वो मेरी active income कहलाती है लेकिन जैसे कि किसी building का जो rent से जो income आती है वो उसकी passive income कहलाती है क्यांकी क्या है क्या उस पॉनर का active होना जरूरी नहीं और इस संसार में होना भी जरूरी नहीं है वो इस संसार में नहीं रहेगा तब वह income जन्राट होगी जो G पैसिव इंकम कहलाती है दो ऑटिक वह पैसिव इंकम होती है क्योंकि कभी उन्होंने कारे किया उसके बदले में जो उन्हें मान दे आज में रहा है वह उनकी जो इंकम है पैसिव इंकम जो है वह पैसिव इंकम को बढ़ाने पे जोड़ दिया है क्योंकि पैसिव इंकम को बढ़ाया जा सकता है उसकी कोई लिमेटेशन नहीं है लेकि एक लिमेटेशन है आपकी यह जगा से नहीं हो सकते हैं और active income के लिए आपको वहां पर actively work करना पड़ेगा आपको वहां पर active होना पड़ेगा आपको मौझूद होना पड़ेगा और आपकी हैं लेकिन passive income कितनी बढ़ाई जादा सकते हैं इसलिए सभी कि सभी लोग जो हैं वह जितने भी बड़े लोग हुए जितने वी बिजनस्मेन होए जितने जोगों ने प्राप्त की है उन्होंने passive income पे ज्यादा से ज्यादा जोड दिया है तो आज के लिए इतना ही दोस्तों मेरे ख्याल से आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा कि active income क्या होती है और passive income क्या होती है अगले चरण में फिर से हाजिर होंगे एक नए ट और लुक के साङएथ। यहा यहाद त्यू क्यास्ती हैinas Sulpurit Himself से एक यहादा त्यू क्यासा है दो सिक्रापिस एक्रापिस में अच्छे वोगों लिए घर पूले क्या है तो थायू में